नमस्कार नमबुद्धाय जैभीम जी साथियों आईए आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत हमारे यूटूब चैनल जागोपंच में जागोपंच आपके लिए लेके आया है सच्ची रामायन की जो सीरीज तैयार हो रही है उसमें आप सभी को कि आप सभी सच्ची रामायन पढ़ें नहीं अब देखें भी सच्ची रामायन देखके आप जान सकते हैं कि सच्ची रामायन आकिर्थी क्या सच्ची रामायन पुस्तक एक ऐसी पुस्तक है जिसके बिसे में किसी को बताने की जरूरत नहीं है सच्ची रामायन अपने आप में अंद विश्वास और पा अन्या हाई कोट और सुप्रीम कोट के द्वारा पूर्ण रूब से निर्विवाद विजयी घोसित की गई है ऐसी पुस्तक जो पिछली कई परमपराओं रूडियों और कई पुस्तकों के लिए जो बहुत सारी पुस्तके अंदर विशासर पाकन के लिए लिए लिखी गई ह परोसी गई है जो जबरंग जिन पर अंदर विश्वास और आस्था का प्रचंद भूत सवार हो जाता है उन लोगों पर उस प्रचंद भूत को उतारने के लिए ये एक महत्वकून ओजा का काम करती है तंत्रिक का काम करती है ये वो तंत्र विद्या है जिससे अंत्र अंद्र विश्वास और पाखंड रूपी सभी तार जो जाल है वो खट-खट-खट-खट-खट चले जाते हैं क्योंकि ये अपने आप में एक बहुत ही महतपोड हथियार है ये वो हथियार है जिसमें पाखंडी भी चारो खाने चित हो जाते हैं वो पाखंडी जिन्होंने उस आखंड और अंद्र विश्वास को परोसा था उन्होंने स्वयम इसे मान्यता दी है तो आप सभी साथियों से आगरे हैं इस सीरीज को लगातार देखते चलें क्योंकि बड़ी ही मज़ेदार पुस्तक है इसमें वो सब चीजें जो रामचरित मानस में छिपा ली गई हैं वो चीजें यहां पर सभी निकल के आती हैं बालमीकी की रामयन बालमीकी की देन की व वज़ा से वो भी तुलसी की तरह वो भी तुलसी की तरह बेइमान हो सकते थे लेकिन उन्होंने समाज के साथ छन नहीं किया उन्होंने सच लिखा बस हमारे समाज की ये कम जोरी रही है कि हम संस्कृत नहीं पढ़े थे संस्कृत हमें पढ़ने नहीं दिया गया था हमें सि पुर्वाने परंपराओं रोडियों को एक तरफ से अश्विकार करती है और उनका सफाया करती है तो जो जागरुपता मेरे अंदर आई मैं चाहता हूं कि वही जागरुपता मेरा समाज ये जो OBC, SC, ST समाज है वो सभी इसको देखे जाने पढ़े जब तक पढ़ेंगे नही तक कुछ नहीं होगा तब तक बतलाव नहीं होगा तो हमें पढ़ना पढ़ेगा पढ़ने के लिए हमें अपने महापूर्शों की पुस्तकों को पढ़ना पढ़ेगा वहां से हमें सच्चाई की जानकारी होगी कि आखिर सच क्या है पाखंड क्या है अंदविश्वास क्य है रूडवादिया क्या है परंपाय क्या है हम यह परंपराएं जो पीछे से चली आ रही है उनको आखिर हम कब तक ढोएंगे तो उन्हें आप ढोएं नहीं वो बोजा इतना हो जाएगा कि आप आर्थिक समाजिक राजनेतिक कि जो आपका विकास है वो धीरे-धीरे खतम हो जाएगा क्योंकि इसी को खतम करने के लिए उन्हें पुस्तकों का निर्मार किया गया था तो आईए उन्हीं पुस्तकों को खूडे में डालने के लिए जो सामने पुस्तक आई कि इस पुस्तक को पहलोगे तो पिछले पुस्तके जो हैं पुडश्ट रवीन में सुनते जाएं भरत भरत बन में अयोध्या की राजगत्दी राम को सौप कर उसकी खणायू लेकर अयोध्या वापिस लोटा उसने उन्हें सिंगासन पर रखकर 14 वर्स तक एक तवस्वी का जीवन बेतीत किया भरत इस चिंता में छीड कारे हो गया कि राम 14 वर्स के भाव से लिखा है बालवी की जीने ये तारिफे काविल है तो यहां पर राम ने ऐसे सजन और सच्चे ब्यक्ति परसंदे किया इस सवाल है ये राम के चरित्र की ये राम के चरित्र की कहानी है जो सच्ची रमायन में बालवी की रमायन से लेकर सच्ची रमायन बनाई गई वो आप देख रहे हैं और सुन रहे हैं तो इस कथा का आनंद लेने के लिए ये कथा आपके अंद्विश्वासोर पाखंड को काटने के लिए है इसलिए आप इसे जरूर सुने और देखें तो राम ने ऐसे सज्जन और सच्चे ब्यक्ति पर संदेख किया राम 14 वर्स बनव अब मैं एक बिसाल सेना लेकर बीवीशन एवं सुग्रिव सहित आ गया हूं इस समाचार को सुनकर भरत के मुखारविंदु पर पड़े हुए प्रभावव सभी प्रकार के भोग वा प्रसंता से परपूर्ण अयोध्या को त्याग कर राम के पास सीग चल देने की बात पर यह देख यह देख बड़ा ही दुशकर कारे है कि कोई एक भाई दूसरा भाई को इस तरह जब से गंदी मिली हो तो नहीं कर सकता लेकिन भरत के इस भाई प्रेम की वज़ा से मन हिर्दय जो है गंगध हो जाता है क्योंकि गंगध होने का कारण है क्योंकि भाई-भाई की लडाई बहुत ही बुरी मानी गई है और होना भी ने चाहिए क्योंकि दोनों एक ही हैं तो ये लिखा गया है उत्तरकांड अध्याय 127 आप सभी अगर नोट करना चाहते तो वीडियो को रिपेट सुनके अध्याय भी नोट कर सकते हैं तो अगले बिंदु पे आते हैं राम स सीता के चरित्र पर संदेह करता रहा और अगरी परिक्षा देकर उससे अपने सतित्तों को सिद्ध करने को कहा राम की विवस्था अनुसार सीता को ये कश्ट सहन करना पड़ा तो तो भी राम ने सीता को गर्भोती पाया अता सीता के सतित्तों का संदेह प्रजा की चर्चा अपने नेड़ने को बिना सीता को बताए उसे गरभती दशा में जंगल में छुड़वा दिया तो यह बिंदु जो है आप कितना मारमिक है यह इतना ही मारमिक है जितना की एक ब्यक्ती अपने बच्चपन में अपनी मा को छोड़के तपस्या करने के लिए जंगल में चला जाता है और माबाप बिलखते रहते हैं कि मेरा बच्चा कहां होगा क्या कर रहा होगा वैसे ही ऐसी ही दसाएं मन में आती हैं जब एक पत्नी गर्ववती हो और उस समय उस पती द्वारा अपनी पत्नी को जंगल में छोड़ दे इस संदेह पर कि वो उसका बच्चा नहीं है ऐसे मर्यादा पुर्शोत्तम राम की क्या पूजा होनी चाहिए ऐसे मर्यादा पुर्शोत्तम भगवान की क्या बहुत बड़ा भाब्य मंदिर बनना चाहिए यह सवाल आप लोगों के मन में क्यों नहीं आता क्या भले ही सीता गरबवती थी और भले ही इसकी जानकारी राम को पता था कि वो किसी दूसरे से गर्ब होती थी तो वो राजा था उनके लिए वो अच्छी जगा घर भी बनवा सकता था घर बनवा के दे सकता था लेकिन उसने उस दसा पे उस निरी महिला को अकेले जंगल में छोड़ दिया कि वो जाए अहीं भी कैसे भी रहे ये है मर्यादा पुर्शोतन राम का चरित्र चित्रन इसी लिए हम राम चरित मानस को आस्था से पूजा करेंगे अब हमारे समाज की नारियों को ऐसे पूरूस यवी पसंद है कि जो उनके मार्मिक और इससे ज़्यादा मार्मिक नहीं हो सकता कुछ भी क्योंकि वो एक जो जीवास्म आता है दोनों के ममत्यों से जुड़ा हुआ होता है ऐसा ये बहुत ही खूबसूरत वो पल होता है जहां पे हमारी सरंचना होती है और उस सरंचना के साथ हमें ये भरोसा होता है कि आने वाला जो हमारा बेटा है पुत्र है वो हमारी सेवा करेगा हम उसे पढ़ाएंगे लिखाएंगे ऐसी दसा में जहां पर एक अच्छे ख्याल नारी के मन में आने चाहिए कि मेरा बच्चा बड़ा होगा मेरा बच्चा कैसे जन्म लेगा मैं अपने बच्चे के साथ कैसे ब्यावहार करूँगी उस दसा में उस नारी को ये सोचना पड़िया कि जंगल में मैं अपने बच्चे को कहां रखूंगी कैसे रहूंगी ये बहुत ही खूब सूरत मर्यादा पुर्शोतम की बहुत बड़ी उन्हें इसलिए मैं तो कहता हूँ कि उन्हें मर्यादा पुरुषोतम किसी नारी दुआरा उन्हें सम्मान मिलना चाहिए कि आपने गजब अपनी पतनी को छोड़ दिया ऐसे थे हमारे मर्यादा पुरुषोतम राम बालमीकी कलम को सलाम तो आगे चलते हैं जब बालमीकी ने सीता के पविद्र सतित्तों के विशे में द्रड़ता पूरुवक राम से कहा तो भी राम को विश्वास नहीं हुआ कि सीता को पृधिवी के अंदर समा जाना पड़ा यह जानते हुए भी कि सुग्रीव वभिशन अपने भाईयों को मारकर राजगदी पर अधिकार कर लेने के उद्येश से उनके पास आये फिर भी राम ने उन से मित्तरता कर ली अब आप यहां पे देखिए यह जानते हुए भी कि सुग्रीव वा विभिशन अपने भाईयों को मारकर राजगद्दी पर अधिकार लेने के उद्येस से उनके पास आये हैं क्योंकि वो तो मरियादव पुरुशोत्तम है उन्हें सब पता है फिर भी राम ने उन स्वार्फियों से मित्तर्ता कर ली क्यों वो इसलिए कि राम स्वयम राजगद्दी का भोग करना चाहते थे राम के मन में यह बहुत भयंकर पीड़ा की वो जो भरत वहां पर राजगद्दी पे बैठा था उस पीड़ा से वो बहुत व्यथित थे तो अब व्यथित व्यथित दो व्यथिती कठ्ठे हो गए राम सुग्रियू बिभीशन सारे व्यथिती कठ्ठा हो गए तो साथ उए तो बन गया संगठन बेथितों का संगठन अब कैसे कोई इन बेथितों के बीच में सर्वाइब कर पाएगा जहां चल बल धोके से मारने की परविर्थिया इनमें हैं तो आगे चलते हैं अगले बिंदू पर उसने विश्वास घाती भाई की भलाई के लिए उस बाली को छिपकर मारा जिसने पीड पीछे राम का अजित नहीं किया था उस राम को भी बाली के सामने युद्ध करने का साहस नहीं कर सकता था मूर्ख ब्राम्वनों द्वारा अत्यधिक प्रसंसा की गई वह भी उसे एक शूरबीर मान कर आप बिंदूओं को गोर से सुनिए और इ क्या राम चरित मानस मर्यादा प्रुशत्तर राम के चरित्र को पूजनिय बनाती है या बाल्मी की की रामायन उस पूजनिय ब्यक्ति के चरित्र चितरन का परदा फास करती है बिभीशन द्वारा उसकी अधिनता सुविकार कर लेने पर भी अज्यानतावस राम ने अपनी बुरी भावनाओं तथा चल कपट को प्रकट कर दिया राम ने भरत की प्रसंसा की की भरत चाहे कितना दुष्ट वापापी क्यों न हो किन्तु उसके सद्रिश बड़े भाई का आग्याकारी तथा धर्मयुक्त कोई नहीं है इस प्रकार राम ने ब्यांगातमर ढंग से भरत को दुष्ट कहा आप यहाँ पे समझे बिभीशन किस कंडिशन पे रहा होगा आप क्या आपको लगता है कि कहीं रामन गलत रहा होगा यहाँ पे भरत जैसे भाई के लिए जो दोड़ा आया खड़ाओं लेकर कि भाई पहनो और चलो राजगद्धी सम्हालो वो भाई ब्यांगातमर रूप से कह रहा है आप यहाँ पे इस भिंदु पर दुबारा से सुनके थोड़ा गौर परमाईएगा मर्यादा पुरुशत्तम की कहानी मेरी जुबानी तो अब आते हैं अगले भिंदु पर यहाँ पर बाली के बिशे में दिया गया है अगला बिंदु बाली को मारते हुए उस बाली से व्याखा की कि जहां तक जानवरों का संबंध है यहां धर्म का विचार नहीं करना चाहिए तो राम ने बाली को इस कारण मारा कि वह चेतन जीव के समान ब्योहार नहीं करता था बाली के प्रती आरोपित दोशों के प्रती उसे कुछ भी कहने का आउसर नहीं दिया गया राम ने बाली को पूणता सुग्रिव के स्वाधपूर कतना नुसार मारा अब यहां पे एक पक्ष की बात सुनकर उन्हों राम ने बाली को मारा आप गौर करें नया है यह मर्यादा पुरसोतम का नया है उस मर्यादा पुरसोतम का नया है जहां पे आज हमारे स कानून से जोड़ें तो यहां पर ये एक पक्षिये न्याय है यानि ये अन्याय है कि एक पक्ष का खाली उसकी हो सकता है कि उसने नाटक करके अपने आपको भाई के प्रती दुखी बताकर कि भाई उसे परिशान करता है ऐसी गलत चीज़े बनाकर राम को दुष्प्रेडिक किया और अपने भाई की हत्या करवाई तो मर्यादा पुरुशोतम जो भगवान है त्रिकाल दर्सी है उन्होंने अपनी आख का उप्योग यहां क्यों ना किया सवाल आप सभी के दिमाग में आने चाहिए क्योंकि जब तक आएंगे नहीं तब तक पाखंड अंदविश्वास का जो जाल है यह जाल बहुत ही मजबूत यह इतना मजबूत है कि यह इसकी मजबूती आपको अपने बच्चों के आगे कमजोर कर देती है यह इतना मजबूत है बच्चों के आगे कैसे मैं बता रहा हूँ शिक्षा के द्वारा आपका बच्चा बहुत ही अच्छी अस्थान पर जा सकता है डीम बन सकता है एसपी बन सकता है बड़ा इंजीनियर बन सकता है बड़ी कमपनी का मालिक बन सकता है और मुख्यमंत्री बन सकता है प्रधान मंत्री बन सकता है लेकिन आप अंद पिस्वास और पाखंड में जकड़े होने के कारण आप अपने बच्चे को अच्छे शिक्षा और विज्ञान के प्रती ध्यानना देखर अपने बच्चे को उस तरफ की दिशा में मोड़ देते हो जहां पे आपका बच्चा केवल मजदूर सिपाही कलर्क यही सब बन के रह जाता है तो इन सब चीजों को गौर करिये और अंद पिस्वास के जाल को काटने के लिए सच्ची रमायन का बार बार पठन पाठन और अब तो देख नी सकते हैं तो देखिए सच्ची रमायन राम ने बहुत सी इस्त्रियों के कान नाक वास्ता इत्यादी काटकर उन्हें कुरूब बना दिया था और उन्हें यात्नाएं दी शूप नखा और अयाँमभी इसका उधारन है भाई नाक कान काटना आप सभी को भी मालूम है नाक काटना का मतलब होता है इज़्जत लूटना कोई किसी की नाक यूँ ही नहीं काटता ना काटने से किसी का कुरूब बना देने से कुरूब बनाना कोई ने कोई बड़ा कारण रहा होगा यानि आज आप उसे acid attack से जोड सकते हो ना काटना को acid attack से जोड सकते हो वो कैसे है जैसे कोई हमारे घर की बच्ची या बाली का सबच पे जा रही होती है तो ऐसे हराम खोर, जो समाज के विद्रोही होते हैं, वो उन बच्चियों को अपने जहांसे में लाने का काम करते हैं, जब वो बच्चियां उनके जहांसे में नहीं आती हैं, तो उनके उपर एसिड फेकने का काम करते हैं, यानि उन्हें कुरूब बनाने का काम करते हैं, वह किसी महिला के साथ आज तक नहीं हुआ है नाक नहीं अगर उन्हें सजा देनी थी तुछे मार देते उनकी बात नहीं सुरी तुछे मार दिया होता लेकिन यहां क्या नाक काटा यानि उसकी इज़त लोडी तो आएए आगे चलते हैं हम सच्ची रमायड के अगले बिंदु प राम ने कई अवसरों पर इस्त्रियों को गालिया दी अगला बिंदु राम ने इस्त्रियों के परती ऐसा कहते हुए उन्हें अपमानित किया कि उन पर विश्वास नहीं करना चाहिए उन्हें गुप्त भेद नहीं बताना चाहिए अयोध्याकान संवाध्याय अब यहां पे आप देखिए राम का चरित चित्रन यहां पर इस्त्रियों को के प्रती कितना अभिश्वास उनके मन में भारा था और वो कह रहे हैं गुप्त भेद अपना नहीं बताना चाहिए गुप्त भेद मतलब यही चीज हमारे समाज का संस्कार बन जाता है जब हम कोई गलत काम क करोगे जब आप किसी गलत काम को किये रहोगे तो आपका गुप्त भेद हुआ वो गुप्त भेद अगर आपके घर में पता चल जाएगा यानि आप कहीं दुष्चनिर्ता कर रहे हो और आगे घर में बता दो या पता लग जाए तो आपकी खैर नहीं तो बता रहे हैं यह पर मर्यादा पुर्शुत्तम राम की गुप्त भेग नहीं बताना चाहिए अरे भाई गुप्त भेग करना ही नहीं चाहिए बताने वाली बात तो अलग है आईए अगले बिंदु पर चलते हैं राम ने हमेशा अनुचित विशे भोग में तल्लीर रहता था यहां भासा राम अनवस्यक रूप से कई जिवों को मारा और उन्हें खा गया राम ने कहा था कि मैं केवल राक्षसों को मारने के लिए बन गया था दूसरे मैंने राक्षसों के संहार करने का दूसरों को वचन दिया था अब ये राक्षस कौन थे राक्षस अगर हम कहें तो यहां पे राक्षस वो कह सकते हैं, जो समाज के लिए समाज की सुरक्षा का काम किया करते थे, उन्हें राक्षस कह दिया गया, तो अब आगे चलते हैं, फिलहाल ये लंबा बिशे बन जाएगा, लेकिन हम यहाँ पे पुस्तक की बात कर रहे हैं, तो पुस्तक की बात करेंगे, जाबा इधर उधर आपका ध्यान बढ़काने का काम नहीं करेंगे तो राम ने राक्षसों की लडाई में लाने का निश्चे किया राम ने राक्षसों को लडाई में लाने का निश्चे किया और सीता के विरोध करने पर भी उसने रामण के देश में प्रवेश किया ये अरण्य खंड में लिखा गया है कुम्बकरण से लड़ते हुए राम ने कहा कि लोगों से प्रेरित होकर मैं केवल राक्षसों का बद करने है तू वन में आया हूँ अरण्य खंड में 29 अध्याय में लिखा गया है यह बहुत ही मलब बुद्जीविता का काम है कि यह जो इसमें लिखा गया है वो रिफरेंस लेके लिखा गया है यही हमारी मजबूती का कारण है यही विश्वास का कारण है कि हमें इस पर विश्वास करने के लिए प्रिरित करती है और रामचरित मानस के उस उद्गरिंसों में जो लिखे हुई है मन गड़न उस पर विश्वास नहीं होता उस विश्वास अठाने का काम होता है तो अपने आप हड़ जाना चाहिए क्योंकि ये रिफरेंस जो लिखा गया है वो पहले की पुस्तक से लिखा गया है यानि वो रामचरित मानस से ज़्यादा सम्मानित अगर किसी का आस्था और विश्वास का विश्य है तो वो सबसे पहले वो विश्वास होना चाहिए बागमी की रमाण पर अगर भाग्मी की रमाण पर किसी को विश्वास नहीं है तो वो सबसे बड़ा धोके बाद है उस धरम से जो अपनी ही पुस्तक का पहली पुस्तक का विश्वास नहीं कर रहा है तो आगे बढ़ते हैं स्वार्थ कुन उद्देश से राम ने अयुद्ध्या एवं कप्टी सुग्रिव को ब्यर्त ही आत्म समर्पन कर दिया कि मुझे स्विकार करो मुझे पर दया करू यह जानते हुए भी बिभीशन ने अपने भाई दी रामण को धोके से पकड़ा दिया है फिर भी राम ने बि तो रामण के पास यह सूचना देने के लिए भेजा था कि यदि अंगद यहां पे अंगद है थोड़ा मिस्प्रिंट हुआ फिर मैं इस कोईन को पड़ दे रहा हूँ लंका का राज पहले से ही बिभीशन को देने का बचन देकर राम ने अंगद को रामण के पास यह गुरु आदी सभी बन में राम के पास गए और राम से अजुध्या लोट चलने का सफ्त्रेग्र किया किन्तु हिर्दय राम ने उत्तर दिया कि मैंने अपने पिता के वचनों का पालन करने का निश्चे किया है और मैं किसी का कहना नहीं मानूंगा इस प्रकार उसने लोट का तिर्यासकार करके अयद्धो का राधा बनना स्विकार कर लिया दसरत के प्रती भारत भरत राजगद्धी देने का वचन युद्धकांड 130 अध्याद राम ने ना केवल गद्धी प्राप्त करने का इचुक था बलकि हुए अपने पिता के वचनों के अंसार वन जाने के समय से ही पिता के वचनों का पालन करते हुए वन में रहकर अयोध्या लोटने पर स्विम राजा बनना चाहता था राम को गद्धी पर बैठाने की आशा, चिंता, इच्छा के अतरिक्त कुछ ग्यान ना था राम ने समय समय पर ये विचार अपनी बाचीत में प्रकट किये एक साधारन मनुश्य की भादी राम लक्षमन को एक नदी में फेक कर स्वेम, नदी में गिरकर मर गया ये जिक्र तो बड़ा ही पेचिदा है जो आप सभी को लगेगा की वाक्य ही एक मर्यादा पुर्शोत्तम राम की मिरत्यों किस प्रकार हो रही है ये लिखा गया है उत्तरकांड 106 का 110वा अध्याए एक साधारन मनुश्य के भादी राम लक्षमन को एक नदी जिसे गुपतार घाट पर सर्यू नदी में फेक कर स्वेम उसी नदी में गिरकर मर गया तत्पस्चात राम ने उपेंद्र के रूप में अवतार लिया विश्णू का जो अवतार था उपेंद्र उसके रूप में अवतार लिया आप यहाँ गौर से देखिए मर्यादा पुशूत्म राम के साथ लीलाएं कौन-कौन सी होती हैं तो यहाँ पे आप सभी सच्ची रामायन का जो यह अंस पड़ रहे हैं यह बड़ा ही मतब इंट्रेस्टिंग विशे है कि कैसे हम पाखंड और अंद्विश्वास के जाल में गिरे रहे इस रामचरित मानस की वज़ा से हमने अगर बालवी की रहायन को उसी तरह पेस किया होता लोगों के बीच में तो आज साइद रामचरित मानस जो अस्थान लोगों के आस् जकड रही है मैं आस्था बोल रहा हूँ वो जूटी आस्था है वो जूटी आस्था लोगों के बीच में खतम होती तो संस्कृत के स्लोक में वर्णन है कि राम ने अपने दाहिने हाथ को संबोधर करते हुए कहा कि क्या तु राम का अंग नहीं है तुने बिमार ब्रामण पुत्र को जीवित करने के लिए एक निर्दोश सुद्र का बद किया बिना किसी हिचकी चाहट के निर्दैता पूर्वग आप यहां पर संस्कृत के स्लोक में ये वर्णन है राम ने दाहिने हाथ को संबोधर करते हुए कहा क्या तु राम का अंग नहीं है तुने बिमार पुत्र को जीवित करने के लिए एक निर्दोश सुद्र का बिना किसी हिचकी चाहट के निर्दैता पूर्वग बद कर दिया अब आप देखिए राम स्वेम स्विकार कर रहा है कि कैसे उसने संभूग रिशी का संभूग सुद्र संभूग का बद किया ये ये मर्यादा प कपाट बंध हैं खुलता ही नहीं है ये ये खुलता ही नहीं है क्यों क्योंकि हमें अपना विबेक इस्तेमाल करने की आदत ही नहीं है अगर हम अपना विबेक इस्तेमाल करें तो हमें पता चल जाए कि आखिर हमारे साथ ही ये सड्यांत्र क्यों तो आगे चलते हैं इसी मे जो बिंदू है लेकिन ये सोचने का भिशे है आप इन बिंदूओं पर अध्यान करिए और सोचिए लिखा है राम ने जो धनुस तोड़ा था वो ये सिवका था वो ये पहले से ही तूटा था ये देखिए अविदहंस चिंतामणी नामक पुस्तक के पेज 157, 331, 570, 663 और 1173, 1194 में इसका जिक्र है बिभिन रामायन और परशुराम के द्वारा समर्थन किया गया जब राम ने धनुस तोड़ा था उस समय राम की अवस्ता माता कौशल्या के अंसार 5 वर्स, पिता दसरत के अंसार 10 वर्स और उसके इस्तरी सीता के अंसार 12 वर्स की थी कुछ भी हो विभिन कथाओं के अंसार धनुस पहले से ही तूटा था अब आप समझिए इतने लोग थे राम के उम्र का आंगलन किसी को नहीं था मैं समझता हूँ हो सकता है ना रहा हो क्योंकि उन समय गिंती ही न जानते हो लोग हुआ हो ओस समय गिंती का विष्षकार ना हुआ हो उसमय एक दो तीन चार चलता ही न हो वहां पहले बताते थे के बच्चा कितना बड़ा इतना वड़ा है कितना वड़ा है फिर पूछ लिया कितना वड़ा है इतना वड़ा है यहीं बताया करते थे पहले तो उस समय यह जो उम्र का हिसाब बताया है मैं तो पहले से खारिज कर रहा हूं कि यह पूरी तरह से गलत है उम्र जो बताई गई है वो गलत है तो उम्र यह ब्रेथियर का द्रिष्टिकोन जो इस राम चलित मारश के लिए है इसी ब्रेथियर जी के द्रिष्टिकोन के बाद से आज का ये भाग खतम होगा तो मैं शुरू करता हूँ राम चार-पांच बिंदू है जो बहुत ही रोचक और विचारनी हैं बादमी की रवाण के अंसार राम कोई धार्मिक बेखती न था उसका अनेको कपट पूर्ण कार्यों में हाथ था पहला नमबर दूर राम इस बात को पूर्णता जानता था कि अयोध्या के राजे का वास पिता दसरत ने भरत की माता कईकई के विवाह करने से पूर्णत ही उनसे वचन दिया था कि कईकई के उत्पन पुत्रों को ही अयुध्या का राजा बनाया जाएगा केवल इसी सर्थ पर कैकई के पिता ने दसरत को कैकई दे दी थी तो आप यहां पर इन सब चीजों को राम ने स्वेंग भरत से इस बात का संकेत दिया था कि राम ने भरत से प्रातना की थी कि वह अपनी माँ पर दोशारोपन ना करे उक्त बात राम की मां रिशियों गुरू वा मंत्रियों को बिदित थी अब आते हैं नमबर पाँच संक्षेव में राम की माता रिशी गुरू वा मंत्री अयोध्या की राजगद्धी को भरत से चीर कर उसे राम को दिलाने में दसरत के घ्रिंडितवा कपट पूर्ण सरयात्र में सह अपराधी थी आप ये डक्टर सौम सुंदरा बरेथियर का दृष्टी कोण है आपका अपना भी दृष्टी कोण होगा आपने राम के इन दोनों भागों को सुना जाना अब आप भी निर्णे निकालिये कि राम किस तरह का ब्यक्तित्त था मर्यादा पुरुषोतम राम था एक पुरु के लिए कलंग था इसे आप अपने कमेंड द्वारा हमें बता सकते हैं अब एक और थोड़ी सी दो पॉइंट और मैं जोड़ना चाहूँगा वो बड़ा ही इसी बुस्तक से ही जुड़ा हुआ है तो राम की ये कहानी आज यहीं पर समाप्त होगी अगला एपिसोड मैं फ सिगा को गैंगेश्टर की प्रकिर्ती का राम और रामण नामक राक्षस द्वारा लेग जाये जाने में प्रसंद सीता तुछ हिर्दे की बालिका थी देखिए 20 नवंबर सन 1994 भी वालियूम नंबर 13 जिल्द नंबर 263 प्रिश्ट 2 का सोवियत यूनियन नामक समाचार पत् ऐसे ऐसे एविडेंस होने के बावजूद भी हमारा पढ़ा लिखा लिखा पढ़ा समाज बिल्कुल भी उसका उप्योग नहीं करना चालता आकिर क्यों आप पढ़िएंगे तभी पाकर्ण अंदिजवेश्वास हटेगा तो सभी सात्यों से आज का एपिसोड आज का ये कथा यहीं पे समाब तो होती है और आप सभी से आग्रे निवेदन आप सभी चैनल को लाइक वा सब्सक्राइब करें जिससे हम आगे आपको इस कथा को बिस्त्रित इसका वर्डन करें और आप आनंद लेके सुनें कि आप सुनेंगे तो आपका पाकंड़ इंद विश्वास रफू चक्कर हो जाएगा आप ज्यान के और बुद्धी जीविता के छेतर में आपका बहुत बहुत बड़ा बाद स्वागत नमबुधाय जैभी